नमस्कार दोस्तों, National Updates की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। बिना समय जाए के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली खबर गोरखपुर से आ रही है, जहां शहर में जाम से निजात पाने एवं शहर के विस्तार को देखते हुए तीन बस अड्डों का निर्माण प्रस्तावित किया गया है। इन बस अड्डों का निर्माण पीपीपी मॉडल में किए जाने का प्रस्ताव है। ये बस अड्डे इंटर स्टेट बस अड्डे होंगे, जो गोरखपुर शहर के प्रवेश द्वार में बनाए जाएंगे। इनमें से एक बस अड्डे के लिए करीब तीन एकड़ भूमि गीडा ने रामनगर कटजहा में आइडेंटिफाई की है। इसके अलावा कालेसर और मनीराम में भी लैंड आइडेंटिफाई किया गया है बस अड्डों के निर्माण के लिए। दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दूं, गोरखपुर में बनने जा रहे इन बस अड्डों को राष्ट्रीय मानकों पर बनाया जाएगा। यात्रियों के लिए रुकने का इंतजाम, फूड प्लाजा समेत कई प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध होंगी। दोस्तों, अगली खबर Amazon से है। Amazon ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की है जिसमें यह बताया गया है कि चार हजार एक सौ बावन इंडियन सेलर्स जिन्होंने लगभग इस साल एक करोड़ से ज्यादा की सेल की है। इससे ये पता लगता है कि स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस की अच्छी ग्रोथ हुई है। दोस्तों, कोरोना वायरस के कारण लोगों की शॉपिंग अब ऑफलाइन से ऑनलाइन शिफ्ट हो गई है। इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि सत्तर हजार भारतीय सेलर्स ने मिलियन डॉलर्स के मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स को वर्ल्ड वाइड सेल किया है। इस बार लगभग तीन गुना ज्यादा demand North America, European Union, Middle East, North Africa भारतीय सेलर्स को आ रही है। As we know that Amazon विश्व का सबसे बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, सो इससे भारतीय सेलर्स भविष्य में और ज्यादा अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। दोस्तों, तीसरी खबर आ रही है वित्त मंत्रालय से, जहां आत्मनिर्भर भारत में msme सेक्टर को मजबूत करने पर जोर दिया गया है तथा इसकी संरचना को थोड़ा परिवर्तित भी किया गया है। कोरोना वायरस पैंडेमिक के चलते msme सेक्टर पर काफी ज्यादा नकारात्मक प्रभाव भी पड़े हैं। इसके लिए सेंटर ने emergency credit line guarantee scheme लाई थी, जिसके तहत msme को लोन प्रोवाइड करना था। इस स्कीम के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट को तीन लाख करोड़ का लोन इन msme इंटरप्राइजेस को पहुंचाना था। इस स्कीम के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट ने दो लाख पाँच हजार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए इक्यासी लाख अकाउंट्स में भेज दिए हैं। दोस्तों, चौथी खबर आ रही है Kanpur Metro से। उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन ने Kanpur Metro में पहले आई ग्रीडर का निर्माण पूरा कर लिया है। दोस्तों, आई ग्रीडर्स मेट्रो के लिए ट्रैक क्रॉसिंग या प्लेटफॉर्म स्विचिंग के लिए काम करता है। ये एलिवेटेड कॉरिडोर में यू गार्डर की जगह उपयोग होता है। ये I girder IIT Kanpur metro station में स्टेब्लिश किया गया है। लगभग दोस्तों चार आई ग्रीडर Kanpur Metro में अभी तक स्टेब्लिश किए जा चुके हैं। दोस्तों, अगली खबर Noida film city से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में Noida film city में काम करने के लिए इच्छुक नौजवानों को ट्रेनिंग दी जाएगी। ये उत्तर प्रदेश के कौशल विकास मिशन का हिस्सा बना दिया गया है। इसके तहत लखनऊ समेत उत्तर प्रदेश के अन्य शहरों में बड़े-बड़े ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का निर्माण प्रस्तावित है, जिसमें assistant video editor, digital camera photography, videography, digital audio recording, VFX, lightning assistant, digital audio recording assistant, mass communication जैसी सारी चीजें सिखाई जाएंगी। इसके लिए मुंबई की असेंबलीज समेत बहुत सारी कंपनी और उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के बीच एमओयू भी साइन हुए हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट नोएडा के कुछ प्रोडक्शन होम को फिल्म सिटी में स्थान दिलाने के लिए बातचीत कर रही है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Noida film city का डीपीआर निर्माण का टेंडर प्रॉपर्टी कंसल्टेंट सीबीआरई साउथ एशिया ने जीता है। Noida film city के डीपीआर का निर्माण ये कंपनी कर रही है। अगली खबर एनएचएआई से है। एनएचएआई Chittoor से तातचूर ग्रीनफील्ड Expressway, जिसको एनएचएआई द्वारा नेशनल हाईवे 716 बी का दर्जा दिया गया है, अंडर भारतमाला परियोजना इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट लगभग 3100 करोड़ एस्टिमेटेड की गई है, जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्य से गुजरेगा तथा ये greenfield expressway Chennai Kurnool economic corridor का भी हिस्सा होगा। ये बेंगलुरु से चित्तौर के बीच डायरेक्ट हाईवे कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा। दोस्तों इक्कीस दिसंबर 2020 को एनएचएआई ने इस एक्सप्रेसवे के निर्माण के लिए टेंडर्स इन्वाइट कर दिए हैं। इस एक्सप्रेसवे का निर्माण चार पैकेजेस में किया जाएगा। इसके अलावा परियोजना में करीब एक हजार एकड़ रिच एग्रीकल्चर लैंड की भी जरूरत पड़ेगी, जिसके कारण बहुत सारे किसानों ने इस एक्सप्रेसवे के खिलाफ प्रदर्शन भी शुरू कर दिए हैं। दोस्तों अगली खबर national high speed rail corporation limited यानी कि NHRCL से आ रही है, जिसने भारत में बनने जा रहे कई बुलेट ट्रेन कॉरिडोर के प्रोजेक्ट्स की डेडलाइन सेट कर दी है। इसमें लगभग तेरह high speed bullet train corridors हैं, जिनकी करीब 7897 किलोमीटर लेंथ है। दोस्तों NHRCL ने यह साफ कर दिया है कि दिल्ली से Varanasi high speed rail corridor को दिल्ली वाया आगरा, कानपुर, लखनऊ, अयोध्या होते हुए वाराणसी तक बनाया जाएगा। तो दोस्तों अब ये ऑफिशियली कह दिया गया है कि कानपुर भी इस बुलेट ट्रेन कॉरिडोर में इंक्लूडेड है और अयोध्या के इंक्लूड होने से बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये टूरिज्म कॉरिडोर भी है, क्योंकि इस बुलेट ट्रेन कॉरिडोर में मथुरा, आगरा, अयोध्या, प्रयागराज और वाराणसी ये सारे प्रमुख शहर शामिल हैं। साथ ही इन सभी हाई स्पीड रेल कॉरिडोर की एक्सपेक्टेड ऑपरेशनल डेडलाइन भी सेट की गई है, जैसे कि 2026 तक Mumbai Ahmedabad bullet train corridor का निर्माण कार्य पूरा करने की कोशिश की जाएगी। 2031 तक दिल्ली अयोध्या वाराणसी, 2031 तक दिल्ली अहमदाबाद, 2031 तक वाराणसी पटना, 2031 तक पटना टू कोलकाता, यानी कि 2031 तक दिल्ली से कोलकाता तक हाई स्पीड रेल कॉरिडोर का निर्माण पूरा करने की कोशिश की जाएगी। इसके अलावा 2041 तक हैदराबाद बेंगलुरु, 2041 तक नागपुर वाराणसी, 2051 तक मुंबई टू नागपुर, 2051 तक मुंबई से हैदराबाद, 2051 तक दिल्ली चंडीगढ़ अमृतसर और 2051 तक अमृतसर पठानकोट जम्मू, 2051 तक चेन्नई बेंगलुरु मैसूर। सो इन सभी हाई स्पीड रेल कॉरिडोर की ये टाइमलाइन सेट की गई है कि इन समय काल तक यहाँ पर ये सारे बुलेट ट्रेन कॉरिडोर ऑपरेशनल हो जाएंगे। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। ऐसी न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए।